साहरनपूर उत्तरप्रदीश का वो शहर जहां लकड़ी की नकासी एक कला नहीं बलकि एक परंपरा है लेकिन इस परंपरा की खास बात ये है कि यहां की मिट्टी में सिर्फ कला ही नहीं बलकि भाई चारे की गहरी जड़े पनप रही है जी हां साहरनपूर की पहचान न सिर्फ लकड़ी के बहतरीन काम से है बलकि यहां के कारीगर की सोज भी उतनी ही सुन्दर और मोहक है सहरनपुर के लकडी, कारिगर जिन में 90 प्रतीशत मुस्लिम समाथ से आते हैं सालों से हिंदुओं की आस्था के मंदर तयार कर रहे हैं वे वही मंदर है जो न सिर्फ सहरनपुर या भारत के अलग-अलग हिस्सों में बल्कि दुनिया के कोने कोने में जाकर देवी देवताओं का वास बनाते हैं हर मंदर की मांग होती है, हर मंदर की अपनी खासियत होती है और हर मंदर की अपनी कहानी होती है इन मंदिर को तयार करने के लिए शीशम, सागवान और नीम जैसे बेश कीमती लकडियाओं का इस्तमाल किया जाता है जो नकाशी के जरिये एक खूबसूरत रूप लेती है ये नकाशी है जो एक साधरन लकडी को एक पवित्र मंदिर में बदल देती है इस कला को संजोने वाले कारीगर बताते हैं कि वैं पिछले 15 से 20 सालों से ये काम कर रहे हैं और हर बार जब वैं एक नया मंदिर बनाते हैं तो उन्हें लगता है जैसे वैं खुद भी किसी पवित्र कारे का हिस्सा बन रहे हैं फीज भी तो हो गए तीस पेटिस साल हो गए जिए चैसे लगता है अच्छा लगता है तो फिलाल तो मंदिरों कर रहे हैं कि पर फिलाल तो अभी दो चार साल से कर रहे हैं मंदिरों ने खती सहरनपुर का ये लकडी व्यपार अब एक अंतर राष्ट के स्तर पर पहचान बना चुका है यहां से मंदिरों की मांग सिर्व भारत में नहीं बलकि विदेशों में भी होती है और कीमत की बात करे तो यहां 500 रुपे से लेकर 50,000 रुपे तक के मंदिर बन जाते हैं हर मंदिर पर पॉलिश की जाती है ताकि उसकी सुन्दर्ता और बढ़ जाए और वो और भी आकरशित लगे सहरनपुर के व्यपारी मोहमद आरिफ बताते हैं कि मुस्लिम की दुकान से हिंदू मंदिर खरीद रहे हैं ये एक मोहबबत का पैगाम है ये भाईचारा और मोहबबत ही है जो सहरनपुर को खास बनाता है ये वो जगे है जहां नकाशी के जरिये दिलों पर भी नकाशी की है मोहमद आरिफ है कि यह हमारे पापा के टाइम देख लगबग 20 साल के हम बनाते आ रहे हैं और यही काम हमारा एक तगा प्रतिक है हमारे यहां पे जितने कारीगें तोटल मुसलिम हं और हमारे को अर yağतने वाले वाले ढूने तो सब को पता है रायचेता लोग होते हैं वाकिया बस में महुत महबत है हमारे अंदर, 20 साल ते हमारी सब पारटी हिंदू ही हैं, कि अज तक कोई ऐसा नहीं हुआ कि किसी से किसी बात पर कोई कास नहीं हुए हो कभी नहीं हुआ लोकल इटीन के लिए सहरनपूर से अंकुर सैनी की रिपोर्ट